हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Tata Steel और REC लिमिटेड यानी कि Rec Ltd के साथ में टोटल में आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है नेस्ले इंडिया लिमिटेड। कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है N E S T L E I N D। आज की ट्रेडिंग सेशन में कंपनी के शेयर के अंदर में हमें ढाई परसेंट से ज्यादा की गिरावट देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था two thousand four hundred and ninety four rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो नेस्ले इंडिया ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है एट पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में साढ़े आठ रुपए यानी कि आठ रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फिलहाल अभी अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एसीसी लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है एसीसी। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर के अंदर में अप्रॉक्सीमेटली हमें दो परसेंट के आसपास का करेक्शन देखने को मिला और जो कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था two thousand five hundred and thirty two rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो एसीसी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है सेवन पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में साढ़े सात रुपए यानी कि सात रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा because जैसी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आ जाएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है डीसीबी बैंक लिमिटेड। इस कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है डीसीबी बी ए एन के। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर के अंदर में हमें डेढ़ परसेंट से ज्यादा की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन हंड्रेड एंड थर्टी एट रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन पॉइंट टू फाइव रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में एक रुपए पच्चीस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है दावनगेरे शुगर कंपनी लिमिटेड। इस कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है five four three two six seven. आज की ट्रेडिंग सेशन के अंदर में कंपनी का जो शेयर है टोटली साइडवेज ट्रेड हो रहा था और क्लोजिंग भी हमें एकदम फ्लैट होती हुई देखने को मिली है। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था ninety three point nine eight rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे दस दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा।
एंड इस stock split को भी देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है new time infrastructure limited. Company का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 531959। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी के शेयर के अंदर में हमें डेढ़ परसेंट से ज्यादा की करेक्शन देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 52.56 रुपीस का था। अब यहाँ पे न्यू टाइम इंफ्रास्ट्रक्चर ने जो है stock bonus अनाउंस करके रखा है टू इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको दो शेयर्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो तीन शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में दो शेयर्स का बोनस दिया जाएगा। एंड इस बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी अभी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को पक्का सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा, तो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है टाटा एलेक्सी लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है T A T A E L X S I. आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है 0.23% के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 7110 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो टाटा एलेक्सी ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 70 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 70 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है REC limited. कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है REC Ltd। आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें इस कंपनी के शेयर के अंदर में अप्रॉक्सीमेटली डेढ़ परसेंट की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 457 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो REC limited ने जो है यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है थर्टीएथ ऑफ अप्रैल को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स को लेकर के रहने वाला है। अब देखिए काफी ज्यादा हाई एक्सपेक्टेशंस है कि कंपनी के जो क्वार्टर फोर रिजल्ट्स हैं वो हमें काफी अच्छे आते हुए देखने को मिलेंगे। तो अगर कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स एक्सपेक्टेड जितना है उतना ही आता है और साथ ही साथ में कंपनी जितना पास्ट में अपने इन्वेस्टर्स को डिविडेंड देती आ रही है उससे थोड़ा बहुत ज्यादा डिविडेंड अगर कंपनी अनाउंस कर देगी तो डेफिनेटली इस कंपनी के शेयर के अंदर में हम लोगों को एक मैसिव रैली देखने को मिल सकती है। याद रखिएगा पीएसयू यूनिट है तो यहाँ पे गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर का ट्रस्ट हमेशा इस कंपनी के साथ में बना रहता है। एंड पास्ट में भी Rec Limited जो है अपने इन्वेस्टर्स को काफी मैसिव रिटर्न्स ऑलरेडी डिलीवर कर चुका है। तो इस बार भी काफी बढ़िया और काफी हाई चांसेस है कि हमें काफी बड़ा मोमेंटम इस कंपनी के शेयर के अंदर में देखने को मिल सकता है, अगर कंपनी के क्वार्टर फोर के अंदर में हमें ग्रोथ देखने को मिलती है और साथ ही साथ में डिविडेंड अनाउंसमेंट के अंदर में हमें एक एप्रिसिएशन देखने को मिलता है। तो जरूर से Rec Ltd के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा और खासकर 30 अप्रैल के दिन इस कंपनी के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Tata Steel लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है T A T A S T E E L। आज के ट्रेडिंग सेशन में Tata Steel जब ओपन हुआ था 171 रुपीस तक ऊपर की तरफ मोमेंटम करा था और उसके बाद में सडन करेक्शन आया, पूरे मार्केट पे ही आया। उसी चलते Tata Steel के ऊपर में भी हमें इंपैक्ट, इंपैक्ट आता हुआ देखने को मिला और लगभग 0.9% के आसपास का एक करेक्शन जो है कंपनी के शेयर ने आज के सेशन में हमें दिखाया और लगभग 166 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अब यहाँ पे Tata Steel की तरफ से एक काफी बड़ी एंड एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने प्रभुदास लीलाधर का नाम तो डेफिनेटली सुना होगा। प्रभुदास लीलाधर ने जो है Tata Steel के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 175 रुपीस का दिया है। तो लगभग 166 रुपीस से लेकर के 175 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर एक्सपेक्ट करके चल रहा है Tata Steel के शेयर के अंदर में। अब कहीं ना कहीं अगर एज अ कंपनी हम Tata Steel की बात करें, fundamentally financially no doubt company काफी स्ट्रांग है, निफ्टी 50 की कंपनी है और साथ ही साथ में अगर जब भी इंडिया के ब्लू चिप कंपनीज की बात करी जाती है Tata Steel का नाम डेफिनेटली उसके अंदर में आता है। और साथ ही साथ में ग्लोबली अगर आप देखेंगे स्टील की डिमांड और साथ ही साथ में प्राइजेस दोनों ही चीजें हमें काफी तेजी से इंक्रीज होती हुई देखने को मिल रही है, जो कि क्लियर कट Tata Steel के एक्सपोर्ट्स के ऊपर में एक काफी बढ़िया इंपैक्ट हमें डालता हुआ देखने को मिलेगा। All over as such company और उसके बिजनेस के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ एकदम बढ़िया है। शेयर प्राइस की बात करें, पास्ट कुछ दिनों से एक काफी बढ़िया बुलिश ट्रेंड के अंदर में मूव हो रहा है एंड काफी अच्छे रिटर्न्स ऑलरेडी अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर करके दे चुका है। और ये जो 175 रुपीस का टारगेट है नो डाउट काफी छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से दिया गया है एंड आपका एक शॉर्ट टर्म का टारगेट रहने वाला है। तो अगर आप लोग चाहें तो डेफिनेटली Tata Steel के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। बाकी Tata Steel के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही 8 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.